अयोध्या के कामाख्या धाम पहुंचे उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य ने कहा कि उत्तर प्रदेश की सभी लोकसभा सीटों पर भाजपा जीत दर्ज करेगी। मुस्लिम समुदाय का एक बड़ा तबका भी भाजपा को वोट करने पर लगातार विचार कर रहा है। उन्होंने कहा कि भाजपा सरकार में सबका विकास हुआ है, अब उनका वोट भी पार्टी को मिलना शुरू होगा। निकाय चुनाव पर केशव प्रसाद मौर्य ने कहा कि हम 27% ओबीसी को आरक्षण दे रहे हैं जिसका न्यायालय से फैसला भी आ गया है और निकाय चुनाव में भी भाजपा जीतेगी। श्री मौर्य ने अयोध्या के कामाख्या धाम में आयोजित धार्मिक कार्यक्रम सहित कई अन्य कार्यक्रम में शामिल हुए और विकास कार्यों की समीक्षा भी की।
भाजपा चुनाव के लिए पूरी तरह तैयार थी। सपा साजिश की थी कि भाजपा पर यह आरोप लगाया जाए कि भाजपा जो है पिछड़ों का 27% आरक्षण नहीं देना चाहती है, लेकिन हम 27% आरक्षण देते हुए और उत्तर प्रदेश के नगर निकाय के चुनाव की तैयारी शुरू कर दिए हैं और जिनका जो संवैधानिक अधिकार है आरक्षण का, वो आरक्षण का अधिकार भी देंगे। और जो अनारक्षित क्षेत्र है, अनारक्षित माने वो अनारक्षित आरक्षित नहीं है, उसमें भी किसी को जरूरत पड़ेगी तो उनको भी लड़ाएंगे।